हेलो गाइस, अगर आप लोगों के पास Realme P1 speed 5G mobile phone और आप अपने इस मोबाइल फ़ोन में Air gesture setting को ऑन करना चाहते हो या फिर इस सेटिंग को आप अपने मोबाइल फ़ोन में यूज़ करना चाहते हो तो आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में इसे ऑन करके यूज़ कर सकते हो, आज की इस वीडियो में आप लोग को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। सो ये जो वीडियो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल एंड नॉलेजफुल होने वाला है। इस वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नहीं होंगे तो आपको नीचे एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, उस पर जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। सो गाइस, आपको इस फ़ोन में Air gesture setting को ऑन करने के लिए सबसे पहले आपके फ़ोन की जो सेटिंग होती है उसे ओपन करना होगा। आप जैसे ही फ़ोन की सेटिंग को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन की सेटिंग आपको यहाँ पर नॉर्मली ओपन होकर शो होने लग जाएगी। तो यहाँ पर आपको स्वाइप करके नीचे आना होगा। आप जैसे स्वाइप करके नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन होगा स्पेशल फीचर का, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आपको यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे एक ऑप्शन होगा स्मार्ट सेंसिंग का, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। आप जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको ऑप्शन शो होगा Air gesture का, तो आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना होगा। आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो Air gesture की सेटिंग होती है वो शो होने लग जाएगी। यहाँ पर आपको स्वाइप करके नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एयर गेस्चर फॉर कॉल का और उसके सामने बटन मिलेगी, तो आपको यहाँ से इसे ऑन कर देना है। इसके साथ साथ नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा in app in air gesture का, तो इसे भी यहाँ से ऑन कर देना है। इतना करती है आपके फ़ोन में ये सेटिंग ऑन हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं आप इस सेटिंग को ऑन करके यूज़ किस तरीके से कर सकते हो। देखिए यहाँ पर लिखा भी है कुछ इस तरीके से, जब भी अगर आपको आपके फ़ोन का जो कैमरा होता है उसे यहाँ पर स्विच करना हो, जैसे कि अभी आप बैक कैमरा से फ़ोटो को क्लिक कर रहे हो और आपको फ्रंट कैमरा चाहिए, तो आपको फ़ोन के कैमरे के सामने 20 से 40 सेंटीमीटर की दूरी से कुछ इस तरीके से आपके हाथ को हिलाना है। आपका फ़ोन का जो कैमरा होता है वो अपने आप यहाँ से चेंज हो जाएगा। इसके बाद जो सेकंड फीचर है वो है कॉल आंसर का। इसमें आपको क्या करना होगा, अगर आपको कॉल को आंसर करना है और फ़ोन को टच भी नहीं करना है तो आपको आपके हाथ को दूर से कुछ इस तरीके से ऊपर की तरफ करना होगा, जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है कुछ इस तरीके से। आप जैसे ही करोगे तो यहाँ पर आपकी कॉल आंसर हो जाएगी। इसके बाद जो थर्ड ऑप्शन होता है वो होता है यहाँ पर कॉल म्यूट का, जिसमें अगर आपको किसी कॉल को म्यूट करना है तो आपको क्या करना होगा, सिंपली से 0.5 सेकंड के लिए कॉल म्यूट करने के लिए कुछ इस तरीके से आपको आपके हाथ को करना होगा। यहाँ पर दिख रहा है कुछ इस तरीके से आपकी जो कॉल होती है वो भी म्यूट हो जाएगी। तो गाइस इतने ही फीचर होते हैं इस सेटिंग के अंदर जिसका यूज़ आप यहाँ पर काफ़ी आसानी से कर सकते हो। सो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आप चैनल पर नए होंगे तो जो नीचे सब्सक्राइब बटन है उस पर जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। Thanks for watching.